आप लोगों का स्वागत करती हूं यूटूब प्रमोशनल वीडियो में जहां आप सीखते हैं एकाउंट विद टैली प्राइम जियां दोस्तों एडवांस टू बेसिक टैली प्राइम तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरह से हम कंपनी ओप्संस में जाके पा है ठाव किया और हमने इसे accept किया था जैसे हमना है इसे accept किया तो यह हमारे पास new user का नाम मांग रहा है टो हम्याँ पर देंगे जो हमारा new user हमने create किया था उसका नाम and then हम इसे accept करेंगे अब्टंस को स्ब्राइंबल किया था तो हमारे यूजर मेनेज्मेंट की कुछ options जैसे कि आप देख सकते हैं Change user Change password user and password user rules और password policy अगर आपको user का नाम change करना है तो आप यहां से user का नाम change कर सकते हैं यहां जिंज username पर ऐदरवाइज रहने दे कि वह अगर है ट्ब है चैंज पासवक करना चाहते कहने तो हमने जो हम package पुराना password दालना हो गा और फिर हम जो दूसरा password दालेंगे जुआ पासवर्ड डालेंगे एंट फिर हम confirm पासवर्ड करेंगे एंड दन हम इंटरप्रेस करके एकसेप्ट करेंगे इस तरह एक कंपनी में पाशवर्ड लगाए उजर नेम हमने सेलेक्ट किया old password, new password, change password करना सीखा वापिस से हम आते हैं user and password पे तो user पे यहां हमारे list of user company की name है अगर आपको किस किस चीज पे password लगाना है data entry पे, owner पे, या टेलीनेट auditor पे या फिर टेलीनेट order पे, या फिर टेलीनेट user पे तो आप user के roles को select करें जैसे कि हम data entry को select करते हैं और user name हम डालेंगे अब यहां पे all browse, all remote, access वगर आगर आपको allow करने हैं तो आप allow करेंगे password आप अज डालना चाहते हैं तो डाले, otherwise आप इसे accept कर ले इसके बाद हम आते हैं पासवर्ड पॉलिशी पे तो जैसे हमने पासवर्ड पॉलिशी फोर कंपनी को के options पे क्लिक किया तो यहां पे activate password policy हमें इसे yes करना होगा और जैसे हमें yes करेंगे तो password का strength आगा अब हम password लगा रहे हैं बट हमें मालूम नहीं कि हम पासवर्ड में कितने length डालें तो minimum password हमारा 8 length का होता है अगर आपको change करना है तो आप इसे change कर सकते हैं 5 कर सकते हैं 6 कर सकते हैं यह आपके उपर depend करता है अब आ रहा है specify advance permameters for password strength अगर यह आपको yes करना है तो yes किजी otherwise no है जैसे आप yes करेंगे तो minimum number of alphabetic character अब आप से पुछिया कि minimum number alphabetic character का कितना डालना है एक दो तीन चार ABCD इस टाइब से minimum number of number of numeric characters and minimum number of special character alphabetic character में हमारा आजाएगा ABCD ABCD numerical में हमारा आजाता है 1 2 3 4 इसी तरह हमारा next आता है जैसे कि आपने यहां पर minimum password length of four select किया और जैसे हमने अल्फाब सेलेक्ट कर सकते अधर्वाइज नहीं वापिस हम स्केट की से बाहर जाएंगे और हम यहां पर आके पासवर्ड पॉलिशी और जैसे हम इसे यह करेंगे इंटरफेस करके नीची आएंगे तो हम यहां पर एट रहने देते हैं अगर आपकी मर्जी आप पास कर दें जैसे हम यहां पर यहां पर यह करते ही इस उप्संस को तो हम मिनिमम अल्फावेटिकल नंबर कितना जालना चाहते हैं तो दो नुमेरिकल नंबर कितना डालना चाहते हैं दो और आप हमारी एसपेसल नंबर जैसे कि आपका होता परसेंटेज gasoline horse यहां यहां paid यह सब आपका इस पेसल नंबर अगर आप आपने पासवर्ड में यूज कर नहीं हैं तो वह आप कितने दिन पर कर सकते हैं इस वीडियो को मैं अगली वीडियो में बताऊंगी इस टॉपिक को फिलहाल आपने सीखा पास्वर्ड पॉलिशी का जो स्ट्रेंथ होता है वह यूज करना तो अगर आपको हमारे कमप्लीट कोर्स की वीडियो चाहिए तो आप आप आई पीटी एक्सल स्कूल की मोबाइल डाउनलोड कर सकते हैं यहां यह हमारा कुछ प्रमोशनल वीडियो जिसमें मैं थोड़ा थो आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर किजिए अगर आपको हमारे कमप्लीट कोर्स की वीडियो चाहिए तो आप एक्सल आई पीटी ए स्कूल की मोबाइल डाउनलोड करें और व कि उसको एकसल स्कूल वाले अप में आपको मिलता है एकसल विठ माइक्रो प्रोग्रामीं की वीडियो अद्वान्सक्ट बिध क्रोप फर्मूलेच की वीडियो तो वन्ट Оणलाइफ क्लास कैसे हम ज्एन करें उसकी वीडियो थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियोग येंक Thank you!